Good morning children, today is your EBS class. आज हम EBS का chapter 5th start करेंगे. Chapter का नाम है My Family and Fun. मेरा परिवार और मस्ती. इस chapter में हम क्या क्या लर्न करेंगे? Types of Families, Family Tree, Relations, Risk and Balance and Learning at Home. इस chapter में हमें बताया गया है. A family is a group of people who are related to one another. एक परिवार है जो लोगों का सम्मू होता है. एक family क्या होती है? जिसमें लोग मिल जुलकर आपस में साथ में रहते हैं. उसे हम family कहते हैं. अब जो family में जो लोगों का group होता है, वो एक दूसर से जुड़े वे रहते हैं, एक दूसर से related होता है. किसी कोई दादा दादी है, कोई फिचाजा चाची से उनका relation है, cousin, brother, sister होते हैं. इसी तरह हमारा उनसे relation होता है. We learn many things from them. हम परिवार में उनसे बहुत सारी चीजें सीखते हैं, जो हमसे बड़े हैं, उनसे हम बहुत सारी चीजें सीखने को में मिलती है. They are our family members. यानि वे हमारे family members ही हैं, जो हमें अच्छे आदतें सीखाते हैं. We love our family members and care for them. हम हमारे परिवार से और परिवार और परिवार के जो members हैं, उनसे बहुत प्यार करते हैं और उनकी अच्छे से देखबाल भी करते हैं. A family in which only parents and children live together is called a nuclear family. nuclear family यानि जिस परिवार में सिर्फ माता-पिता और उनके बच्चे रहते हैं साथ-साथ में, उसे हम nuclear family कहते हैं. A family can have a few or many members. So, family may be small or large. यानि एक परिवार में सिर्फ जहां माता-पिता और बच्चे ही हैं, उनके बच्चे. तो फिर वो nuclear family कहलाईगी, अगर उस परिवार में थोड़े और वो ज़्यादा members होते हैं, कोई परिवार होता है जिसमें कुछ ही members होते हैं, और कुछ-कुछ परिवार बहुत बड़े होते हैं, तो इस तरह की परिवार को हम small or large family कह सकते हैं. Types of families. Families के परिवार के परकार. A family in which many members live together is called a joint family. यानि एक परिवार में जहां बहुत सारे members साथ में रहते हैं, उसे हम joint family कहते हैं, uncle, aunt, grandfather, grandmother, mother, father, children, cousin, brother, sisters, ये सबी जब मिल जुलकर साथ में हम रहते हैं, तो उसे हम joint family या संयुक्त परिवार कहते हैं. It includes grandparents, parents, uncles, aunts, cousins, etc. यानि इस परिवार में क्या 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 सामिल कर सकते हैं, किन-किन लोगों को हम सामिल करते हैं, grandparents को, uncle, aunt को, parents को, और cousins, ये सबी मिल कर रहते हैं, उसे हम joint family कहते हैं. Sometimes children may live with a single parent, either father, mother और father. अब क्या हुआ कुछ time से, जो बच्चे हैं, वो single parents के साथ भी रह रहे हैं, जैसे या तो mother के साथ रहते हैं, mother नहीं है तो father, यानि दोनों में से एक होता है. Such family is called single parent family, और इस तरह की family को हम single parent family कहते हैं, यानि उसमें या तो mother होगी, तो father नहीं होगी, और father होगी, तो mother नहीं होगी. इस तरह के परिवार में भी आजकल बच्चे रहते हैं, और उस family को हम single parent family कहते हैं. Next page पर आईए. At times, people adopt the children and love and care for them. और आज के time में कुछ लोग, बच्चों को adopt कर रहे हैं, यानि उनको गोद ले रहे हैं, और उनकी अच्छे से देखपाल कर रहे हैं, उनको पुरा ध्यान रख रहे हैं उनका. These parents are called foster parents. तो इस तरह के जो परिवार हैं, इस तरह के जो माता-पिता हैं, उनको हम foster parents, यानि पालक माता-पिता, पालने वाले माता-पिता कहते हैं. The children become a part of their families, यानि जिस बच्चे को वो गोद लेते हैं, वो उनी की family का एक हिस्सा बन जाता है, और वो अच्छी तरह से उसकी देखबाल करते हैं. तो इस तरह के जो parents होते हैं, उनको हम foster parents कहते हैं. अब आता है family tree, यानि परिवार एक व्रक्ष की तरह होता है, पेड की तरह होता है, जिसमें relation आपस में एक दुसरे से जुड़ावा होता है, तो ये family tree बन जाता है. A family tree is a chart-like tree that represents family relationships, यानि जो family tree है, परिवार एक व्रक्ष है, उसको हम बनाते हैं, चाट की तरह है, तो उसमें relation आपस में जुड़ेवे हमको दिखाई देते हैं. The first generation, so grandparents, the second generation, so parents, and their brother and sisters, and third generation, so siblings and cousins, यानि जो ये tree बनाया गया है, family tree बनाया गया है, उसमें सबसे first generation आती है, वो grandparents की आती है. देखो आपी picture में दिखाई दे रहा है, grandmother and grandfather, तो ये first generation हो गई, second generation में क्या हुआ, इनके जो बच्चे होंगे, जैसे mother और father, हमारे mammy, papa, और uncle और aunt, तो ये है second generation, third generation में क्या आएगा, siblings, अब mother और father के ये दो बच्चे हैं, तो ये आपस में बाई बेहन है, और ये uncle और aunt के दो बच्चे हैं, ये आपस में बाई बेहन है, लेकिन इनके ये cousin है, और इनके ये cousin brother और sister कहलाएंगे, तो ये आपस में ये family tree बन जाएगा, फर्स्ट जनरेशन, second generation, mummy, papa, uncle, aunt, third generation में बाई बेहन और उनके cousin brother and sister, ये थर्ड जनरेशन में आजाएगी, paternal and maternal side family tree will be different, यानि जो हमारे paternal, हमारे जो पापा की side की जो परिवार वाले हैं, वो and maternal यानि मदर की side वाले, मम्मी की परिवार वाले हैं, वो उन दोनों का tree, अगर हम बनाएंगे, तो वो different होगा, अलग-अलग बनेगा, people, relations, अब हम relation देखेंगे, क्या-क्या relation होता है हमारा, people who are related to each other in a family are known as relatives, हमारे जो परिवार की members हैं, जिन से हमारे संबंद होते हैं, परिवार की family members से, उनको हम relatives कहते हैं, रिष्टेदार कहते हैं, कि ये मेरे uncle है, ये मेरी बुवा है, ये मेरे mama है, ये मौसी है, जो ये सब जो रिष्टेदार है, इनको हम relatives कहते हैं, we know that the parents of our father and our mother are our grandparents, यानि ये हम सब को पता है, कि जो हमारे father और mother की side के, जो हमारे ममी के और जो पापा के माता-पिता हैं, ममी पापा हैं, उनको हम grandparents कहेंगे, father की side के जो parents है, उनको हम दादा दादी बोलते हैं, और mother की side के जो parents होते हैं, नाना नानी या नाना जी नानी जी कहते हैं, तो वो कहने में grand parents कहलाते हैं Our father's parents are our paternal grandparents यानि जो हमारी father की तरफ की जो grand parents parents हैं उनको हम paternal grandparents कहेंगे Our mother's parents are our maternal grandparents मतलब हमारी जो father की side की जो parents हैं उनके जो ममी पापा है फादर के उनको तो हम paternal grandparents कहेंगे और mother की तरफ के जो हैं उनको हम maternal grandparents कहेंगे We are grandchildren of our grandparents और हम grandchildren हैं हमारे grandparents के हम mother के side वालों के तो वो हमारे नाना नानी है तो हम उनके दोईता दोईती होते हैं और जो paternal side के हैं उनको हम दादा दादी बोलते हैं grandparents को और उनके हम पोता पोती क्या कहलाते हैं तो आज के लिए हम इतना ही learn करेंगे next class में इससे आगे learn करेंगे thank you for today's class